दोस्तों, नीचर का नाम सुनते ही हमें सुन्दर पेड, घाटियां, बारिश, पहाड और हवा की याद आती है प्रकर्थ से हमें जो मिला है वा किसी और से मिल ही नहीं चापता प्रकर्थ की सुन्दरता सिर्फ अन्वव ही की जा सकती है और आज हम एक ऐसा ही इन्वव आपको बताएंगे आज मैं आपको बताऊंगा प्रकर्थ द्वारा बनाए गए कुछ अनोखी जगहों के बारे में तो बने रहे हैं मेरे साथ वीडियो के इंट तक रस स्टूडियो में आपका एक बार फिर से सागत है कैपाडोशिया तुर्की तुर्की के बीचो बीच बसा है यह सुंदर शहर इस खुबसूरत शहर को पत्थरों को काट कर बنایا गया था आलिशान होटल और भवन तुर्की के बीच बसा कैपाडोशिया अपने नैचुरल वा आर्टिस्ट लुप के लिए जना जाता है सात्वी शताब्दी में युद्ध के दौरान लोगों की रक्षा के लिए बनाया गया था यहां किसी समय में रोमन अमपैर भी हुआ करता था यहां आपको हॉट एर बैलून्स उड़ते दिख जाएंगे यह जगा अपने आप में ही एक अद्भूद इस्थान है क्लिफ आफ मोहर आयरलेंड यह समद्री चटाने हैं जो काउंटी क्लियर आयरलेंड में ब्यूरेन छेतर के दक्षन पक्षिम किनारे पर इस्थित हैं यह पांच मील फैला वह अंटार्टिक ओशिन से 720 फीट हुचा है चटानों से यहां का अद्भूद द्रश देखने को दिलता है दुनिया भर के कई लोग रिंग ओफ केरी आयरलेंड की पहचान है यहां जाकर आपको ऐसा लगेगा कि यह दुनिया का आखरी किनारा है सालार दे उयूनी बॉलीविया यह दुनिया का नमक का सबसे बड़ा मैदान है यह बॉलीविया के फोतोसी वा औरोरू में इस्तित है यह 12,000 फुट की उचाई पर 11,000 वरू किलोमीटर में फैलाक शेत्र है कभी यह जील हुआ करता था लेकिन जील के सुक जैने के बाद यहां नमक जमा हो गया और पानी की एक परत इसके उपर छूट गई जिससे की एक शीशे की दरा दिखने लगा यह छेत्र इसे धरती का आस्मान भी कहा जाता है यहां जाकर आपको ऐसा लगेगा हिमानो सूरज जमीज से निकला हो दशायर न्यूजीलेंड हिन्यूरा के पस्चिन में 8 किलोमीटर न्यूजीलेंड के वैकाटो में दस किलोमीटर डक्षिन पस्चिन में स्थित है प्रकर्थ द्वरा बनाया गया एक नायाब संवचना यह अब टॉलकेन परिटन इस्थर है यहां पर बैगन के आकार के बने हुए दर्वाजे नदी तालाब खेत शुद्ध हवा जो कि एक अजूबे से कम नहीं है इसे धर्ती का स्वर्ग भी कहा जाता है यहां के घर जमीन के अंदर बने हुए है इस जगा को जितना भी बताया जाए उतना कम है इस जगा को हॉलिवुड गी एक मोवी दा हॉबिट में भी दर्शाया गया है यहां चारों तरफ प्रकर्थ ही प्रकर्थ नजर आती है दे वाइट हेवेन बीच आस्ट्रेलिया आस्ट्रेलिया का या बीच सफेद रेज के खुबसूरत सिल्वर स्काइक एक्वा वाटर के लिए जना जाता है यहां की रेज सफेद होने के साथ साथ ठंडी भी है जो की सूरज की गर्मी से भी गर्म नहीं होती या विट, सैंडी, आइसलेंड के साथ किलोमेटर के छेतर में फैला है यहां सी प्लेन वा हेलिकॉप्टर से पहुंचा जा सकता या सफेद रेज दूर से हीरे की तरह चमकती है इसे धर्ती का सफेद सर्ग भी गहा जाता है तो दोस्तों आपको इन में से सबसे सुन्दर जगा कौन सी लगी हमें कमेंट करके जरूर बढ़ाएं अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब करें बेल आइकन प्रेस करें आल करें जिससे हमारी वीडियो की सब नौटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहें तो दोस्तों मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ तब तक के लिए बी मिस्टिरियस एंड बी सेफ